Hey guys, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ एक ऐसी रेसिपी जो आपके लिए बहुत ही गुणकारी बनने वाली है और इसके बहुत ही बेनिफिट है। अगर आपको बार बार कोल्ड हो जाता है, जोड़ों में दर्द है, आपको नींद नहीं आती, तो फ्रेंड आप इस रेसिपी को बनाकर फ्रिज में रख लीजिए और सुबह दो चम्मच एक गिलास दूध के साथ आप सेवन कीजिए तो आपको जो भी प्रॉब्लम है उनसे काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। वीडियो एंड तक देखिए फ्रेंड्स, तभी आपको समझ आएगा। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, पहले हम लेंगे दो कप पानी, एक कढ़ाई में चढ़ा देंगे या फिर एक पैन लेंगे। और ये लिए है मैंने बादाम हाफ कप। इनको हमें बॉयल करना है पाँच मिनट के लिए। हाई फ्लेम पे हम इनको बॉयल कर लेंगे। और ये देखिए, ये काफ़ी फूल गए हैं। गैस का फ्लेम हम ऑफ़ कर देंगे। और अब हम इनको छान लेंगे एक छलनी से और एक बाउल में ठंडा पानी लेंगे और उसमें हम इसको डाल देंगे। और अब देखिए, इनका छिलका जो है बहुत आसानी से निकल जाएगा। थोड़ा सा हिला लेंगे इनको चम्मच से, चला लेंगे इस तरह से। और अब मैं दिखाती हूँ कि इनका जो छिलका है बहुत ही आसानी से निकल जाएगा, ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती इनको छीलने में। ये देखिए, हल्का सा प्रेस किया और इस इनका छिलका जो है बहुत ही आसानी से उतर गया। तो सारे बादाम हम इसी तरह से छिलके उतार कर रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए, मैंने सारे बादाम के छिलके निकाल लिए हैं और अब मैं मिक्सी में इसको ग्राइंड कर लूँगी। तो ये देखिए, मैंने दरदरा ग्राइंड कर लिया है। तो अब हम गैस पे एक फ़ैन चढ़ाएंगे और इसमें डालेंगे हाफ कप मखाने। मखाने को हम अच्छे से भून लेंगे। मखाने फ्रेंड्स हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं, दर्द के लिए, नींद नहीं आने के लिए, और इसमें कैल्शियम काफ़ी होता है। तो मखाने आप ज़रूर खाइएगा। मखाने भुन गए हैं तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। और अब हम पैन में डालेंगे घी। चार से पाँच चम्मच के करीब मैंने घी लिया है और ये बादाम डाल देंगे जो हमने मिक्सी में ग्राइंड किए थे। अब हम इनको अच्छे से भूनेंगे और इसे और हेल्दी बनाने के लिए मैं ऐड करूँगी इसमें बेसन। चार चम्मच के करीब मैंने बेसन लिया है। आप चाहो तो इसमें आटा भी यूज़ कर सकते हो, बट बेसन से ज़्यादा टेस्ट आता है, तो आप इसे बेसन से बनाइएगा, बहुत टेस्टी बनेगा। अब अच्छे से हम इसको भून लेंगे। जब तक भूनेंगे तब तक इसका कलर नहीं चेंज हो जाता।
चलाते रहेंगे और आप देख सकते हो कि इनका कलर भी चेंज होने लगा है और ये भुनकर रेडी हो गया है। तो अब हम ऐड करेंगे इसमें ग्राइंड किए हुए मखाने, मिक्स करेंगे और थोड़ी ऐड करूँगी मैं इसमें हल्दी और हाफ कप दूध। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दो मिनट के लिए कुक करेंगे और हम दूसरे गैस पर एक पैन चढ़ाएँगे और इसमें डालेंगे एक कप गुड़ और दो से तीन चम्मच के करीब पानी। जब तक मेल्ट हो जाए तब तक हम इसको पकाएँगे। आप चाहो तो चीनी भी डाल सकते हो, बट गुड़ से ये ज़्यादा हेल्दी बनेगा। अब हम इसको छान लेंगे एक छलनी से और अब हम इसको पकाएँगे। अब मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ी इलायची पाउडर और हाफ टी स्पून सौंठ पाउडर। मिक्स करेंगे और इसको 10 से 15 मिनट के लिए हम पकाएँगे जब तक इसका पानी सूख नहीं जाता। चलाते रहेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो कि साइड से घी दिखना शुरू हो गया है, तो समझ लीजिए कि हलवा हमारा रेडी है। बस हमें एक मिनट के लिए और चलाना है और हलवा हमारा रेडी है। गैस हम ऑफ कर देंगे और इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो कि हलवा हमारा बनकर रेडी है और अब मैं इसको गार्निश कर रही हूँ थोड़े ड्राई फ्रूट से, काजू और बादाम से। आप चाहो तो पिस्ता, जो भी आपको ड्राई फ्रूट पसंद हो वो आप इसमें ऐड कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही गुणकारी है, आप इसे इस सर्दियों में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इसे ज़्यादा क्वांटिटी में बनाकर फ्रिज में रख लीजिए और गर्म करके दो चम्मच एक गिलास दूध के साथ आप खाइएगा तो आपको काफ़ी बीमारी से, सर्दी से काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। तो फ्रेंड्स, मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, लाइक एंड शेयर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.